नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका astro friend santosh santoshi। बात करेंगे दिनांक 3 अगस्त दिन गुरुवार का। आपके लिए आज का दिन कैसा बीतने वाला है, आज का दिन आपको क्या देने वाला है, इसकी जानकारी लेकर के उपस्थित हूं। जानकारी आपको एक और दे दें हम कि आज और कल दो दिन आप इंदौर मिल सकते हैं, इसके बाद पुणे और फिर मुंबई और फिर अहमदाबाद। इंदौर अगर आप मिलना चाहते हैं तो आप कार्यालय के दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करें और इंदौर मिलने का समय सुनिश्चित कर लें, या फिर पुणे या फिर अहमदाबाद, मुंबई। बेंगलोर भी हम आ रहे हैं। अगर आप बेंगलोर मिलने की इच्छा रखते हैं तो आप कार्यालय के दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सएप करके एडवांस करें और बुकिंग करा लीजिए। बेंगलोर हमारा पहला विजिट होगा ये, आपके लिए हम बेंगलोर भी रहेंगे, दो दिन का टूर रहेगा। तो आइए अब शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र N27 media की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। अधिक माह श्रावण कृष्ण द्वितीया, चंद्रमा आज कुंभ राशि में, नक्षत्र सुबह 9:55 तक धनिष्ठा और उसके बाद शतभिषा। धनिष्ठा का मतलब होता है मंगल और शतभिषा का मतलब होता है राहु। धनिष्ठा 9:55 तक है। योग रहेगा सौभाग्य, तदनुसार दिनांक 3 अगस्त दिन गुरुवार। राहु काल दोपहर 1:30 से 3 और गुलिक काल सुबह 9 से 10:30। राहु काल में नए और शुभ काम के लिए शास्त्र वर्जित करते हैं। गुलिक काल में आप नया और शुभ काम कर सकते हैं, काम आपके बन जाते हैं। तो मेष से लेकर मीन तक आपका दिन कैसा बीतेगा, दिन को बेहतर कैसे किया जा सकता है, आइए अब हम इसकी पूरी जानकारी आपको बताते हैं। मेष राशि, पढ़ाई के लिए समय अनुकूल रहेगा। शिक्षा में किसी तरह की रुकावट और परेशानी नहीं है। शिक्षा का स्तर आपका बहुत शुभ रहेगा। आज शिक्षा में कुछ बड़ा करने जा रहे हैं। आपका प्रभाव सकारात्मक रहेगा। शिक्षा का क्षेत्र आपके लिए अनुकूल है। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय देखा जाए तो थोड़ा सा उठापटक वाला रहेगा। आज चंद्रमा का प्रभाव शतभिषा नक्षत्र में रहने के कारण बिजनेस के उतार चढ़ाव से आपको जूझना पड़ेगा।
प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को आज संवारने में आपको हर कदम पर लाभ होगा। सरकारी क्षेत्र में कुछ उतार चढ़ाव के बाद परिस्थिति आपके अनुसार है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बहुत अच्छा रहेगा। किसी तरह की रुकावट नहीं है आज। रिश्ते में शुभता बनी हुई है। दाम्पत्य जीवन कल के बिखरते हुए रिश्ते को आज संवारा जा सकता है। लव लाइफ में मामला हाथ से बाहर जा रहा है, जिस पर थोड़ा आपको कंसंट्रेट करने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज आंखों की समस्या और किडनी की दिक्कत हो सकती है। मेष राशि वालों को आज उपाय के तौर पर माँ दुर्गा को प्रणाम करके आज गुलाब जल अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत छप्पन। वृषभ राशि, तीन अगस्त। शिक्षा पूर्णता की तरफ है, पढ़ाई में लाभ हो रहा है, हर कदम पर शुभता है। व्यापार सकारात्मक रहेगा, बिजनेस में किसी तरह की उतार चढ़ाव की गुंजाइश नहीं। आपके लिए एक अलग प्रभाव रहेगा। प्राइवेट सेक्टर को आज आप बल दे सकते हैं। मुश्किलों से बाहर निकलेंगे, अवसर अच्छे मिलेंगे। सरकारी क्षेत्र में बेहतर करने का प्रयास सफल होगा। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए अच्छा अवसर दे रहा है। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ में आज स्थिति थोड़ी सी डामाडोल है, परिस्थितियों को समझते हुए काम करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर दर्द और घुटना परेशान करेगा। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि वृषभ है? आज शिवालय अवश्य जाएं, शिवलिंग पर कच्चा दूध अर्पित करते हुए ओम नमः शिवाय का ग्यारह बार जाप कर लें। शुभ रंग आपके लिए आज भूरा ब्राउन, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। मिथुन राशि, मानसिक शांति रहेगी आज, पढ़ाई अच्छी कर रहे हैं, शिक्षा में बहुत शुभ स्थिति रहेगी। व्यापार अनुकूल रहेगा, बिजनेस में अवसर अच्छे मिलेंगे। आज परिस्थितियों को आप सकारात्मक कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छा अवसर दे रहा है, चिंताओं से बाहर निकलेंगे।
सकारात्मक परिणाम दिखेगा। सरकारी क्षेत्र में किसी भी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। गवर्नमेंट सेक्टर को आप बहुत शुभ स्थिति में ला रहे हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। आज बच्चों का सानिध्य प्राप्त हो रहा है। पत्नी के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। लव लाइफ थोड़ा सा उलझन पैदा कर रहा है। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द, आंख और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है? भगवान गणेश का ध्यान करके एक दूर्वा का टुकड़ा अपने सर से तीन बार उल्टा वार कर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिए, शुभ रहेगा। शुभ रंग आपके लिए आज लाल, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। कर्क राशि, मानसिक शांति मिल रही है आपको, पढ़ाई में खूब सुधार होगा, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस के लिए कुछ बेहतर सोच के साथ आप आगे बढ़ रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर को आज अलग तरह से कुछ प्रभाव दिखाइएगा। प्राइवेट सेक्टर में आपके लिए कुछ अच्छा अवसर मिलेगा। सरकारी क्षेत्र में उतार चढ़ाव बढ़ रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर को कुछ बेटर करने का प्रयास करना होगा। दाम्पत्य जीवन अनुकूल रहेगा, बच्चों और पत्नी के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ की स्थिति में मामला हाथ से बाहर जा रहा है। आज कुछ इधर-उधर की बातें आपके लव लाइफ को प्रभावित कर रही हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कमर दर्द और लीवर या किडनी की समस्या दिखाता है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कर्क है? कच्चा दूध अपने कंठ पर लगाकर और फिर दिन का आरंभ करें। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत पचपन। सिंह राशि, दिनांक तीन अगस्त। पढ़ाई आज बहुत अनुकूल चल रही है आपके, शिक्षा में खूब सुधार हो रहा है। अब आपके लिए कुछ रास्ते अपने आप खुलेंगे। चंद्रमा आपकी राशि को, सिंह राशि को आज पूर्ण दृष्टि से देखेंगे गोचर में, तो खूब सारे रास्ते खुलते हैं। चंद्रमा जब भी राशि को देखता है तो सकारात्मकता बढ़ाता है, तो शिक्षा हर कदम पर लाभ देगी, शिक्षा में सुधार होगा, अवसर अच्छे मिलेंगे। व्यापार थोड़ा सा उतार चढ़ाव बढ़ाएगा, बिजनेस पर ध्यान देने की आवश्यकता है, कंसंट्रेट करने की आवश्यकता है।
प्राइवेट सेक्टर आपके लिए सकारात्मकता दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। सरकारी क्षेत्र में सुधार अपने आप होगा। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए शुभ स्थिति लाएगा। दाम्पत्य जीवन थोड़ा इधर उधर की बातों से आपको उलझा रहा है। दाम्पत्य जीवन को बेहतर करने का प्रयास करें। लव लाइफ मनमुटाव कर देगा आज एक दूसरे के प्रति। वैचारिक विषमता रहेगी। लव लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज डाइजेशन और आंखों की समस्या गंभीर रूप ले रही है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि सिंह है? ओम दुम दुर्गायै नमः। ग्यारह बार इसका जाप करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत बावन। कन्या राशि, मानसिक शांति मिलेगी आज। पढ़ाई में खूब बेहतर करेंगे। शिक्षा की स्थिति आज अच्छी है, किसी तरह की कमी और परेशानी नहीं। व्यापार थोड़ा सा कष्ट दे रहा है, बिजनेस को संवारने का प्रयास करें। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय थोड़ा प्रतिकूल हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज अच्छा अवसर देगा। प्राइवेट सेक्टर में आज कुछ बेटर करने का प्रयास करें। सरकारी क्षेत्र की स्थिति बेहतर है। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए शुभ स्थिति में है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ में स्थितियां थोड़ी सी डावाडोल है, यहाँ परिस्थिति बहुत अच्छी नहीं है। अचानक से कुछ गड़बड़ हो सकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज माइग्रेन की स्थिति आज खराब हो रही है। अगर आप सर में दर्द रहता है, डाइजेशन में भी आज कुछ अनईजी फील करेंगे। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कन्या है? कंठ पर अपने हल्दी का तिलक लगा लें। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत तिरपन। तुला राशि, मन प्रसन्न है आज। शिक्षा की स्थिति को बेहतर कर रहे हैं आप। व्यापार अनुकूल रहेगा, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज कुछ अच्छा करेगा। प्राइवेट सेक्टर में शुभता है। सरकारी क्षेत्र को सुधार लाने का प्रयास करें। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ बेटर करने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन अच्छा और पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा। लव लाइफ में स्थिति डामाडोल हो सकती है आज। तुला राशि वालों को आज का दिन विवाह की चर्चा टाल देने में ही भलाई है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज माइग्रेन की समस्या और कमर दर्द की शिकायत रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि तुला है? माँ दुर्गा को आज प्रणाम करते हुए अड़हुल का पुष्प उनके चरणों में रख दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। वृश्चिक राशि, बहुत सकारात्मक प्रभाव वाला दिन रहेगा आज। चतुर्थ के चंद्रमा का प्रभाव आज शुभ रहेगा। पढ़ाई में अच्छी तरह से आप रम रहे हैं, शिक्षा बहुत सकारात्मक चल रहा है, किसी तरह की रुकावट नहीं। व्यापार में थोड़ा सा उतार चढ़ाव बढ़ेगा, बिजनेस पर फोकस करने की आवश्यकता है। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय प्रतिकूलता के साथ अनुकूलता में कन्वर्ट होगा। आज कहीं यात्रा आदि से भी आपको विशेष लाभ होगा। प्राइवेट सेक्टर में बात करें तो कुछ प्रभाव आपके लिए अनुकूल है, अवसर अच्छे मिल रहे हैं, किसी तरह की समस्या नहीं है, मानसिक शांति रहेगी आज। सरकारी क्षेत्र में उतार चढ़ाव बढ़ रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर को आज समय देने की आवश्यकता है। प्रमोशन के लिए पैरवी ना करिएगा, आज मामला हाथ से बाहर जाएगा। दाम्पत्य जीवन की स्थिति देखें तो वृश्चिक राशि वालों के लिए आज किसी बाहरी तत्वों का हस्तक्षेप थोड़ा सा परेशान करेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है फिलहाल, तो उस हस्तक्षेप को केवल थोड़ा संभालिएगा। कई बार जब हम दूसरों की सुनने लग जाते हैं तो वो हमारे लिए कष्ट देता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज कमर दर्द और माइग्रेन की समस्या हो सकती है। लव लाइफ में मामला हाथ से बाहर नहीं जाने पाएगा, आज आप संभाल लेंगे। लव लाइफ बहुत अनुकूल रहेगा। स्वास्थ्य, एक तो माइग्रेन और कमर दर्द की शिकायत, आंखों से पानी आना, थोड़ा बहुत कोल्ड कफ की शिकायत भी हो सकती है। क्या उपाय करना है वृश्चिक राशि वालों को आज? आज का दिन बेहतर करने के लिए अपने हाथों से किसी ज़रूरतमंद को कुछ खाने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज चमकीला हरा, भाग्य प्रतिशत उनसठ, फिफ्टी नाइन। धनु राशि, अनुकूलता के साथ चल रहे हैं आप। पढ़ाई अच्छी है, शिक्षा में लाभ हो रहा है, व्यापार अनुकूल है, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बेहतर करने का प्रयास करेगा। दिन अच्छा रहेगा। सरकारी क्षेत्र में तनाव बढ़ सकता है, सोच समझकर निर्णय लीजिएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी का सानिध्य प्राप्त होगा। लव लाइफ में आज कुछ उतार चढ़ाव बढ़ सकता है। विवाह की चर्चा टाल दें, नए प्रपोजल पर विचार न करें। स्वास्थ्य के मामले में धनु राशि वालों को आज लीवर की प्रॉब्लम दिखाई देता है। क्या उपाय करना चाहिए? आज धनु राशि वालों को किसी छोटे बच्चे को कच्चा दूध आदि कुछ खाने के लिए दे सकते हैं। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत छप्पन। मकर राशि, पढ़ाई के लिए दिन अनुकूल है। शिक्षा में आज हर कदम पर सुधार हो रहा है। नई जगह एडमिशन आदि के लिए विचार उत्तम रहेगा। व्यापार रिस्क जोन से बाहर निकल रहा है। साझेदारी की स्थिति सुधर रही है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ इधर उधर की बातें परेशान करेंगी। अचानक कुछ गड़बड़ हो सकता है। सरकारी क्षेत्र को बेहतर करने का प्रयास करें। गवर्नमेंट सेक्टर में स्थितियां थोड़ी सी उतार चढ़ाव युक्त रहेंगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी और बच्चों के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। लव लाइफ को आप समय देने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन पेट, आंख और किडनी की समस्या दिखाई देती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मकर है? आज मकर राशि वालों को अपने हाथों से किसी बुजुर्ग को दवा आदि का दान करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत छप्पन। कुंभ राशि, मैटर आपके हाथों से बाहर जा रहा है। पढ़ाई अच्छी है, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं है, शिक्षा को पूरी भी कर रहे हैं आप। व्यापार आपके लिए अनुकूल रहेगा, बिजनेस में अवसर अच्छे मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बेहतर कर रहा है। मानसिक शांति रहेगी। सरकारी क्षेत्र में सुधार होगा। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल स्थिति देगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा रहेगा। आज कुंभ राशि वालों को चंद्रमा का प्रभाव मन की चंचलता दिखाएगा और परिवार में खुशहाली का वातावरण रहेगा।
लव लाइफ की स्थिति में आज सुधार आएगा, लेकिन आप विवाह की चर्चा दोपहर के बाद ही करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन आंखों से पानी आना और डाइजेशन की दिक्कत हो सकती है। स्त्रियों को आज, प्रेग्नेंट महिलाओं को आज अपने गर्भ की रक्षा के लिए सावधानी बरतने की आवश्यकता है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि कुंभ है? आज प्रयोग के तौर पर अपने हाथों से किसी मंदिर में जाकर शिवलिंग पर कच्चा दूध का अभिषेक करें। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत पचपन। अंतिम राशि मीन। परिस्थिति आपके अनुसार है। आज शिक्षा में बहुत कुछ बेहतर कर रहे हैं, कोई दिक्कत परेशानी महसूस नहीं होगी। बारहवें के चंद्रमा के कारण आज मीन राशि वालों को यात्रा आदि से भी लाभ मिलने वाला है। व्यापार में उतार चढ़ाव के बाद नया ऑर्डर मिलेगा। आज बिजनेस में ग्राहकों की संख्या आज बढ़ेगी। प्राइवेट सेक्टर कुछ आपके लिए अचानक से परेशानी का कारण बन सा बन रहा है। आज का दिन नौकरी में बने रहने के लिए मशक्कत करना पड़ेगा। सरकारी क्षेत्र में सुधार की गुंजाइश बन रही है। वर्कलोड के साथ साथ बॉस के साथ तालमेल अच्छा बैठेगा। आज बॉस चेंज हो सकते हैं। कार्यक्षेत्र में आपका दबदबा बना रहेगा। आज का दिन दाम्पत्य जीवन में परेशानियों का अंबार जैसे खत्म हो रहा है। अवसर अच्छे मिल रहे हैं, लाभ हर कदम पर होगा। लव लाइफ बहुत अनुकूल है। जिसके साथ रिश्ते में हैं आप, उसका स्नेह आज आपको प्राप्त होगा। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, आंख और बैक की समस्या दिखाई देती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मीन है? आज मीन राशि वालों को किसी बुजुर्ग को दवा का दान करना शुभ होगा। स्लेटी रंग की शुभता है आज और बावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। राशियों की स्थिति समझ में आई हो तो अब आपको बताएं हम कि आप हमसे मुलाकात कर सकते हैं इंदौर में आज और कल दो दिन।
इसके बाद मिलने का समय हम आप पुणे निर्धारित करेंगे और फिर मुंबई और फिर अहमदाबाद। अवसर अच्छे हैं, इनका आपको लाभ लेना चाहिए, मिलने का समय लेना चाहिए। आइए आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का सक्सेस की। आज के सक्सेस की में अपनी रिंग फिंगर से अंगूठे को छू करके ओम गंग गणपतये नमः सात बार जप लीजिए और फिर आज के दिन का शुभारंभ करिए। सफलता आपके दरवाजे कदम चूम लेगी। आप करिएगा जरूर और विश्वास के साथ करिए, जोश के साथ करिए। यकीन मानिएगा, ग्रहों का प्रभाव हमारे जीवन में हर सांस में होता है, फिक्स करके चलता है, जिसको हम संतुलित कर सकते हैं प्रयोगों के द्वारा, उपायों के द्वारा। अब बारी आ गई है आज के भाग्याक्षर की। मेष, ज अक्षर वृषभ, ल मिथुन, य अक्षर कर्क, व सिंह, च अक्षर कन्या, भ तुला, ध अक्षर वृश्चिक, न धनु, ग अक्षर मकर, स कुंभ, र अक्षर मीन, थ। नोट कर लें आप इन्हें, सादे चौकोर कागज पर लिखना होगा, लाल रंग के इंक वाली कलम से, और अपने पास रख लीजिए। आइए अब चर्चा कर लेते हैं आज के आयुष्मान भव का, जिनका आज जन्मदिन है, दिनांक तीन अगस्त को। शुभकामनाएं और बधाइयां। उपाय है, दो नीम के पौधे कहीं लगाकर तीन ब्राह्मणों को भोजन कराएं और दो बच्चों की शिक्षा में मदद करें। जिनकी आज तीन अगस्त को मैरिज एनिवर्सरी है, शिवालय में जाकर पति पत्नी आज रुद्राभिषेक करवाएं किसी ब्राह्मण के द्वारा नमक शमक से, और दो लोगों को खाना खिलाकर तीन पीपल के पौधे कहीं लगा दें। काम पूरा। तो आज के इस खास अंक में बस इतना ही। हमें अनुमति दीजिएगा, अपना ख्याल रखें। तो इंदौर मिलते हैं आज और कल दो दिन, और उसके बाद पुणे और फिर मुंबई। Nine nine one zero two nine one eight five zero ये नंबर है जिस पर आपको व्हाट्सअप करना है मिलने का समय सुनिश्चित करने के लिए। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।